एक बेसिक स्पाइरल लॉट के लिए हमें 4 स्ट्रेंज चाहिए इसी लिए लाक्स हेड नॉट बनाना शुरू करें 4 स्ट्रेंज के लिए हमें ऐसे 2 लाक्स हेड नॉट बनाना होगा अन्य उपियों की डीटेल्स और लाक्स हेड नॉट को सबसे जल्दी बनाने के तरीकों के लिए उपर के आई बटन या डेस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें बीच के दोनों स्ट्रेंज्स फिलर कॉड्स हैं जो हमेशा साथ रहते हैं काम करते वक इन्हें एक ही कॉड्स समझें और बाहरी दोनों स्ट्रेंज्स को वरकिंग कॉड्स स्टार्ट करने के लिए किसी भी साइड का वाकिंग कॉर्ड ले, मैं राइट से स्टार्ट कर रहे हूँ, कुछ इस तरह से बनाएं, जो नमबर 4 के समान हो, लेफ्ट वाकिंग कॉर्ड को चार के निचले हिस्से के ऊपर रखें, फिर साथ में रहने वाले बीच के दोनों फि सा है, और स्पाइरल नॉट के लिए हम ऐसे ही हाफ स्क्वेर नॉट्स रिपीट करते रहना होगा, ऐसे ही लगबग 3 से 4 हाफ स्क्वेर नॉट्स बनाते ही, कुछ ऐसा स्पाइरल सा बनते हुए दिखने लगेगा, अगर लेफ्ट से शुरू करना हो तो, लेफ्ट कोड के नीचे से ले जाएं, सेम यही राइट वाकिंग कोड फिलर कोड के नीचे से होते हुए, लेफ्ट साइड में बने लूप से पाहा निकाल दें, और टाइटली सिक्योर करें, इसमें स्क्वेर नॉट्स की तरफ दूसरे साइड में रिपीट करने के वजाए, सेम जि लेफ्ट साइड में ही करते जा रही हूं, यह बहुत आसान है, एक बार घर पे खुद से ट्राइ करें, जरूर कर पाएंगे, किसी भी पॉइंट पे कंफ्यूजिंग लगे या डिफिकल्टी हो, तो वीडियो पॉस करके दुबारा ट्राइ करें, ध्यान से देखें, स्टा पर ट्रस्ट मी, ग्रैजुली इसका हैंग हो जाने पर एक टाइम ऐसा आएगा, जब इसे बंद आँखों से भी कर सकते हैं, मजाक नहीं कर रही, जैसे यह स्पाइरल धीरे धीरे प्रॉमिनेंट होते जा रहा है, I'm sure यह देखके आप भी अमेज्ड होंगे, कैसे यह कॉद अपना ओरिजनल पॉजिशन ग्रैजुली शिफ्ट कर रहे हैं, ऐसे और नॉट से इनका एक कम्प्लीट फुल टान ओवर हो जाएगा, जिससे कॉद का नया सीक्विंस है, येलो, ग्रीन, येलो, ग्रीन, राइट में जो स्पाइरल नॉट है, वो राइट से शुरू किया अफकॉस, लेफ्ट में जो है, वो लेफ्ट से शुरू किया गया है, यहां क्लियरली देख सकते हैं, जो स्पाइरल्स बने हैं, वो एक दूसरे के एक्जाक्ट ऑपोसिट हैं, कीप ट्राइं, जब तक आपको सिर्फ इस पे फोकस ना करते हुए, माल्टी टास्क भी कर सकत रहे हैं, अपना फेवरिट सीरीज देखते हुए, ठ्रस्ट में, काफी थेरप्यूटिक है यह, थैंक यू फो वाचिंग, स्टे होम, स्टे सेफ,